हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर। मैं बबीता आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो देखिए, आज बनाने वाली हूँ मैं एलोवेरा के laddu, बेसन और एलोवेरा के। तो देखिए, बहुत सारा एलोवेरा था गमले में, तो इसकी बड़ी बड़ी जो ये टहनियाँ थी वो मैंने देखिए काट ली हैं। बड़े जो पत्ते थे इसके, छोटे नहीं काटने हैं, छोटे बाद में तैयार होंगे तो बाद में कुछ कोई और डिश बनाएंगे। तो देखिए बड़े बड़े ही पत्ते यहाँ पर मैं काटने वाली हूँ और ज़्यादा से इसको काटने वाली हूँ क्योंकि इसमें थोड़ा कम निकलता है बीच में जो इसकी सफ़ेद भाग होता है। तो देखिए बहुत ही मुश्किल से निकलता है, तो ज़्यादा से काटूंगी तो कुछ निकलेगा और उसके हम laddu बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पर बड़े-बड़े पत्ते जो चौड़े थे वो मैंने काट लिए हैं और इनको धोकर अच्छी तरह से साफ़ करना है। तो देखिए यहाँ पर जो ये बड़ी पत्ती हैं इनमें अच्छी तरह से देखिए बीच में से काटना है इसको, और जो सफ़ेद भाग है तो इसको सफ़ेद भाग को हम चाकू से भी निकाल सकते हैं। बीच में से दो भाग करने हैं। यहाँ पर मैं देखिए सबसे पहले चम्मच से निकाल रही हूँ। तो देखिए ये सफ़ेद भाग जो होता है बहुत चिकना होता है, तो देखिए बहुत जल्दी से नहीं निकलता, थोड़ी देर लगती है। तो इस तरह से देखिए चाकू से भी निकाल लिया मैंने और चम्मच से भी। तो देखिए पत्ते ज़्यादा निकलते हैं, बीच वाला भाग जो है थोड़ा ही निकलता है, ज़्यादा से नहीं निकल पाता क्योंकि चिकना होता है, थोड़ा पकड़ने में परेशानी होती है। तो देखिए सफ़ेद भाग मैंने निकाल लिया है ये। तो देखिए थोड़ा सा खाली रह गया हमारा ये ढोंगा। तो अब थोड़ा करते हैं इसको फ्राई। तो देखिए डेढ़ चम्मच मैंने इसमें घी का इस्तेमाल किया है, अच्छे से घी गर्म हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं इसमें बेसन को फ्राई करने वाली हूँ। यहाँ पर मैंने ये एक कटोरी बेसन ले लिया है। तो देखिए बेसन ज़्यादा से भूनूंगी मैं, एक कटोरी और भून के रखूँगी, क्योंकि जो एलोवेरा का जब हम ये बनाएंगे laddu तो थोड़े सॉफ्ट होते हैं, तो मीठा भी डालेंगे तो थोड़े से ही इसमें जो है ज़्यादा बेसन का ही इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पर एक कटोरी बेसन को सबसे पहले मैं यहाँ फ्राई कर रही हूँ, बाकी बाद में देखेंगे। तो देखिए अच्छे से इसको फ्राई करना है, कितना अच्छा सा इसका कलर हो चुका है। और जो ये दाने दाने बन गए हैं इसको देखिए इस तरह से अच्छी तरह से ये हम रगड़ कर और सही कर देंगे इसको। बिल्कुल एक, एक सा होना चाहिए, इसमें कोई ज़्यादा रोड़ी नहीं होनी चाहिए। तो देखिए अच्छे से मैंने इसको फ्राई कर लिया है और बेसन भी हमारा देखिए भुनकर अच्छा कलर हो चुका है और रेडी हो चुका है। और जो इसमें दाने दाने थे देखिए बहुत कम हो गए हैं, ये मोटे मोटे सब ख़त्म हो गए हैं। अच्छी तरह से मैंने इसको दबा दबा कर फ्राई किया है। तो देखिए बेसन भी हमारा फ्राई हो गया है।
अच्छा कलर हो गया है और तेज़ आंच पर इसको बिल्कुल फ्राई नहीं करना है। मैंने मीडियम आंच पर इसको फ्राई किया है। तेज़ आंच पर क्या होता है, जल जाता है। तो देखिए इसको ठंडा करते हैं, एक बर्तन में कर लेते हैं बड़े। अच्छी तरह से इसको फैला देते हैं ताकि जल्दी से ठंडा हो जाए। ठंडा करके ही हम इसके laddu बनाने वाले हैं। तो देखिए कढ़ाई को साफ़ कर लिया मैंने। अब एक चम्मच घी डालकर इसमें फ्राई करूँगी मैं Alovera. तो अच्छे से घी को चलाते हैं, जल्दी से पिघल जाए। घी गर्म हो चुका है। तो देखिए जो Alovera है इसको हमें करना है फ्राई। देखिए कितनी मात्रा है इसकी और फ्राई करने के बाद जब हम हम इसको पकाएंगे तो बहुत कम इसकी मात्रा रह जाएगी। आप देखिए किस तरह से पकाते हैं। इस समय इसमें बहुत सारा पानी है जो फ्राई करने के बाद थोड़ी देर हम फ्राई करेंगे इसको, बिल्कुल थोड़ा सा हो जाएगा ये। और जो ये हरे भाग चमक रहे हैं थोड़े बहुत, इनको हम निकाल देंगे। थोड़ा बहुत रह जाता है जब इनको हम निकालते हैं तो। तो देखिए ये Alovera कमर के दर्द में बहुत ही लाभकारी होता है। एक बार ज़रूर ट्राई करें इसे। Laddu बनाएं, बर्फ़ी बनाएं, कई तरह की डिश बनती हैं Alovera से। तो देखिए कितनी कम मात्रा हो गई है इसकी, अच्छे से पक रहा है ये। तो यहाँ पर देखिए पानी भी खुशक हो चुका है और जो ये पीसीस चमक रहे हैं इनको दबा दबा कर थोड़ा सा अच्छे से ये बहुत ही सॉफ्ट हो गए हैं। इसको दबाकर बारीक किया जा सकता है। तो देखिए कितनी मात्रा थी और फ्राई होने के बाद इसका पानी खुशक हो चुका है। देखिए पानी की मात्रा ज़्यादा नहीं रही है और बहुत ही अच्छे से ये पक गया है। गैस को हम बंद कर देते हैं। इसको ठंडा होने के लिए अब छोड़ देते हैं। तो देखिए ठंडा हो चुका है। बेसन में डाल लेते हैं अब हम। कितनी कम इसकी मात्रा रह गई है फ्राई होने के बाद, पकने के बाद। बिल्कुल भी कच्चापन नहीं है इसमें। जब घी में फ्राई करते हैं तो बहुत अच्छी खुशबू आती है और पक भी अच्छे से जाता है। तो देखिए यहाँ पर मिलाते हैं इसको, बाद में हाथों से मिलाएंगे। तो देखिए थोड़े गीले ही laddu बनने वाले हैं, ज़्यादा सूखे laddu नहीं बनेंगे क्योंकि जो Alovera है इसे पानी छोड़ता है और हम इसमें बूरा या खुर्रा डालेंगे तो उससे भी इसमें पानी आता है। तो देखिए यहाँ पर हमें और बेसन की ज़रूरत पड़ेगी। तो मैंने आधी कटोरी बेसन को और फ्राई किया है घी में, अच्छे से भून के रख रखा है ताकि जो इसमें ज़रूरत पड़े तो हम डाल दें। तो देखिए इसको हाथों से अच्छे से मिलाना है।
यहाँ पर मैंने अच्छे से मिला लिया है और काजू बादाम को मैंने दरदरा कूट लिया है काट कर और कुछ मैंने ये बीज इस्तेमाल किए हैं। आप चाहें तो किसी भी मेवे का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने ये तीन मेवों का इस्तेमाल किया है। अच्छे से इसको मिलाना है। तो देखिए बहुत ही सॉफ्ट हो चुका है ये। इसमें बेसन की मात्रा और लगेगी। तो मैंने आधी कटोरी बेसन और रखा। अब मैं थोड़ा सा इसमें देखिए एक कटोरी से थोड़ा सा कम मीठे का इस्तेमाल करने वाली हूँ, जो ये है खुर्रा। ये थोड़ा बुरा सा मोटा होता है। तो इसे डालने के बाद भी देखिए थोड़ा सा ये बहुत नरम हो गया है। अच्छे से इसको मिलाना है। बाद में मैं इसमें बेसन का इस्तेमाल करूँगी। और नारियल को मैंने ये जो नारियल होता है पका, उसको मैंने मिक्सी में दरदरा पीस लिया है, उसका भी मैं इस्तेमाल करने वाली हूँ। तो यहाँ पर देखिए आधे नारियल से कम मैंने पीस लिया है ये। और ये जो आधी कटोरी बेसन था वो भी मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ। ज़्यादा मीठे, मीठा नहीं डालना मुझे, हल्के ही मीठे बनाने हैं। तो देखिए Alovera का जो laddu होता है, रोज़ सुबह ही बासी मुँह खाएँ तो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है कमर दर्द के लिए। तो अच्छे से इसको मिलाना है, दोनों हाथों से मैं इसको मिला रही हूँ ताकि जो मीठा है, बेसन है, सब मिक्स हो जाए, मेवे वगैरह अच्छी तरह से। तो देखिए आइए laddu बनाना स्टार्ट करते हैं। तो बड़े बड़े laddu बनाने वाली हूँ मैं, थोड़े बड़े साइज़ के। आप किसी भी साइज़ के laddu बना सकते हैं। तो देखिए आधी कटोरी बेसन और कुल मिलाकर मैंने इसमें डेढ़ कटोरी बेसन, एक कटोरी खुर्रा, Alovera और कुछ मेवों का इस्तेमाल किया है। तो देखिए कितने अच्छे, ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं है और ज़्यादा सूखे सूखे भी नहीं है, बिल्कुल मीडियम साइज़ के laddu हैं ये, ज़्यादा गीले नहीं हैं। दिखाती हूँ मैं आपको किस तरह से। तो देखिए आराम से टूट रहा है ये, खुशक है।